नेपाल में भारी बारिश की वजह से भीषण बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो गई, जिसके कारण बिहार के कई जिले में भी बाढ़ के चपेट में आ गए हैं बिहार। वहीं राजधानी पटना भी इसकी अछूता नहीं है। कई दिनों से हो रही बारिश से जहां पूरा इलाका जलमग्न हो गया है, वहीं लोग चचरी पुल के सहारे आवागमन करने को मजबूर है। पटना सिटी के मेहंदीगंज स्थित विरुबाचक इलाके में बरसात का पानी जमने से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। इस इलाके में करीब सौ घर हैं। आपको बता दें, जिनके बच्चे पढ़ने के लिए चचरी पुल के सहारे जाते हैं। वहीं तबीयत खराब होने पर भी आवाजाही करने के लोगों को काफी परेशानी होती है। यहां तक चचरी पुल के सहारे आवागमन करने में लोगों को हमेशा डर बना रहता है। स्थानीय लोगों ने बताया कि बरसात के मौसम में चचरी पुल का ही सहारा लेते हैं और ज्यादा बरसात हुआ तो चचरी पुल भी डूब जाता है, जिसके कारण आवागमन ठप हो जाता है। निधि सिंह के साथ टीम की खास रिपोर्ट।
बिरुआचक बोलता है, वो बिरुआचक गांव हुआ।
अच्छा।
अब बिरुआचक से दक्षिण हुआ तो साउथ बिरुआचक इसको कहते हैं।
अच्छा, तो क्या दिक्कत होता है?
पानी भरा रहता है छः महीना, बारिश पड़ा है तीन चार दिन, जिसके कारण जो है से पानी काफ़ी बढ़ गया है।
अच्छा। अच्छा,
माने सैंप लगा हुआ है लेकिन पानी का उपछाव नहीं होता है।
तो आने जाने के लिए क्या साधन है?
आने जाने के लिए चचरी बना हुआ है, जो जो आदमी अपना सुविधा के अनुसार बांस के चचरी बनाया हुआ है, लेकिन माने सिंपल आदमी चला जाता है, लेकिन बीमार व्यक्ति या डिलीवरी माने जिसको अच्छी है, प्रेग्नेंट है, उसके लिए आने जाने में काफ़ी समस्या होता है।
और स्कूल का बच्चा सब जूता हाथ में लेके आता है।
हाँ, जूता चप्पल माने कि पढ़ने जाता है लेकिन सब, लेकिन पानी में हेल के जाता है, अपना बैग माथा पर लेके जाता है और चप्पल जूता हाथ पर टांग के चलता है। ये काफ़ी समस्या है। हम लोग तो गवर्नमेंट को टैक्स ही देते हैं, नगर निगम को भी टैक्स देते हैं।
तो बारिश आता है तो लगता है इस तरह का दिक्कत,
हाँ, पूरा पानी भर जाता है, उस माने कि सैंप माने उछता नहीं है पानी, नाला माने उफान मार करके पानी उन्हें फेंक देता है।
परेशानी तो काफ़ी होती होगी।
का बहुत परेशानी है, तो क्या करें। देख रहे हैं कि फुल पैंट मोड़े हुए हैं, अब जा रहे हैं सब सामान लेके आएंगे। रात के तो और काफ़ी दिक्कत है, दिन में तो आदमी कैसे देख दाख के चल जाता है, रात के तो और समस्या गंभीर हो जाता है।
क्या नाम हुआ आपका?
शिवजी महतो नाम है।